नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत आप सभी का हमारे इस YouTube channel Vidhi Teria में। दोस्तों, आज के इस वीडियो का विषय ये है कि यदि किसी व्यक्ति ने बैंक से या फिर किसी भी फाइनेंस कंपनी से कोई भी व्हीकल फाइनेंस करवाया है और जब वह अपनी EMI को पेड नहीं करता है तो वह फाइनेंस कंपनी या फिर वह बैंक जब उसके गाड़ी को उठा लेती है सड़कों पे, तो क्या वह व्यक्ति उस बैंक के खिलाफ या फिर उस फाइनेंस कंपनी के खिलाफ FIR कर सकता है कि नहीं? आप लोगों में से बहुत सारे लोगों का प्रश्न यही रहता है और आप लोग सोचते हैं कि जब कोई व्यक्ति लोन के रूप में कोई गाड़ी लेता है या फाइनेंस करके कोई गाड़ी खरीदता है और जब वह पैसा नहीं पेड करता है अपना, और जब वह अपना लोन नहीं चुकाता है, उस फाइनेंस कंपनी को पैसा नहीं देता है, तो फाइनेंस कंपनी के जो सीजर होते हैं, जो रिकवरी एजेंट भी कह सकते हैं, अगर वह गाड़ी को उठा ले जाते हैं तो क्या आप उनके ऊपर कोई भी FIR दर्ज करवा सकते हैं या नहीं? आज हम लोग इस वीडियो में इस बात को जानेंगे, तो बने रहे इस वीडियो में शुरू से लेकर अंत तक। और यदि आप हमारे चैनल पर नए हैं तो आप हमारे चैनल Vidhi Teria को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा, साथ ही साथ बेल आइकन दबा के नोटिफिकेशन भी ऑन कर लीजिएगा ताकि आपको कानून संबंधित लेटेस्ट जानकारी इस चैनल के माध्यम से रोज मिलती रहे। तो चलिए दोस्तों, शुरू करते हैं। दोस्तों देखिए, जब भी कोई व्यक्ति किसी फाइनेंस कंपनी या फिर बैंक से कोई ऑटो लोन लेता है या फिर कोई व्हीकल लेता है जो फाइनेंस कराता है, और जब वह अपने उस व्हीकल के EMI को नहीं पेड करता है तो फाइनेंस कंपनी के सीजर या फिर बैंक के सीजर, सीजर का मतलब ये होता है कि वह एजेंट जो कि गाड़ियों को जब्त कर लेते हैं या फिर उठा लेते हैं, तो यदि वह सड़कों पर से या फिर आपके घर से गाड़ी को ज़बरदस्ती उठा ले जाएं तो क्या आप उस पर कार्रवाई कर सकते हैं, कोई FIR दर्ज कर सकते हैं? तो इस संबंध में सुप्रीम कोर्ट ने भी 2009 में एक जजमेंट दिया था और उसमें यह कहा गया था कि जब व्यक्ति फाइनेंस कंपनी से या फिर बैंक से कोई गाड़ी लोन के रूप में लेता है तो वह गाड़ी तब तक बैंक या फिर उस फाइनेंस कंपनी की संपत्ति के रूप में मानी जाती है जब तक कि उसका पूरा का पूरा लोन चुका नहीं दिया जाता है। और यदि कोई व्यक्ति उस लोन को चुकाने में डिफ़ॉल्ट करता है, चूक करता है, तो वह फाइनेंस कंपनी या फिर वह बैंक उस गाड़ी को सीज करने के पूरे के पूरे अधिकारी होते हैं। इसमें किसी प्रकार का कोई आपराधिक मामला नहीं बनता है। क्यों? क्योंकि उन्होंने लोन लिया है और यह सिक्योर्ड लोन होता है और इसमें उस गाड़ी का स्वामित्व तब तक बैंक और उस वित्तीय संस्थान यानी कि फाइनेंस कंपनी का रहता है जब तक कि वह व्यक्ति उस लोन को पूर्ण रूप से चुका नहीं देता है और बैंक या फिर उस वित्तीय संस्थान से नो ड्यूज या फिर NOC का पेपर नहीं ले लेता है। तो इस प्रकार से आपने भी बैंक से लोन के रूप में कोई गाड़ी को फाइनेंस कराया है या फिर किसी फाइनेंस कंपनी से कोई गाड़ी फाइनेंस कराई है और आपने लोन को चुकाने में कोई चूक कर दिया है और उस फाइनेंस कंपनी या फिर बैंक ने आपकी गाड़ी को जब्त कर लिया है, तो आप किसी प्रकार की कोई कार्रवाई नहीं कर सकते हैं, क्योंकि वह गाड़ी उनके अधिकार में रहती है जब तक कि आप उसका पैसा चुका न दें। लेकिन यदि इसके अलावा अगर वह आपके साथ बदतमीजी या फिर मारपीट करते हैं, अक्सर देखा गया है कि यह सीजर या फिर रिकवरी एजेंट कस्टमर के साथ मारपीट तक करते हैं, गाली गलौज तक करते हैं, तो इस आधार पे आप उनके खिलाफ एक FIR कर सकते हैं और उनके ऊपर मुकदमा कर सकते हैं। लेकिन गाड़ी के सीज करने के संबंध में आप किसी प्रकार से उनके ऊपर कोई भी FIR नहीं कर सकते हैं और न ही किसी प्रकार से कोई मुकदमा कर सकते हैं। लेकिन जब वह आपके साथ अभद्रता या मारपीट करते हैं तो आप जरूर कर सकते हैं। तो दोस्तों, यदि आपको भी किसी प्रकार से लोन संबंधित कोई समस्या हो तो आप स्क्रीन पर दिए हुए नंबर से संपर्क कर सकते हैं और साथ ही साथ आप अपना प्रॉब्लम व्हाट्सएप करके भी हमें बता सकते हैं। दोस्तों, यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और हमारे चैनल Vidhi Teria को सब्सक्राइब करके अपना प्यार जरूर दीजिएगा। Thank you so much. जय हिंद।